हेलो दोस्तों, हाल ही में Siksha Mantri Madan Dilawar जी का एक इंटरव्यू लिया गया फर्स्ट इंडिया न्यूज़ के द्वारा, और वहां पर दोस्तों वो इंटरव्यू वाला वीडियो आप देखेंगे तो लगभग नौ घंटे से ऊपर का वीडियो है। उसमें से दो तीन क्लिप्स आपके काम की हैं, जिसमें एक तो महिला आरक्षण के बारे में बात करी गई और एक नई शिक्षक भर्ती बहुत जल्द लाने के बारे में बात करी कि उन्होंने बताया कि लगभग तेईस चौबीस परसेंट के करीब सीटें खाली है तो उनके ऊपर जल्दी भर्ती लाई जाएगी।
लगभग तेईस प्रतिशत शिक्षक कम है।
कम है ना? तो भर्ती कब तक लाएंगे आप?
भर्ती हम मैक्सिमम टीचर्स की करेंगे, बहुत जल्दी करेंगे।
साथ में ही उन्होंने महिला आरक्षण को लेकर के बताया कि केवल एल वन में ही इस आरक्षण को बढ़ाया गया है, बी एस टी सी वाले जो क्राइटेरिया है उसी में ही।
देखो, पूरे शिक्षा विभाग में पचास परसेंट कर दिया ऐसा नहीं है।
हम्म।
तृतीय श्रेणी जो टीचर्स हैं, जिनको थर्ड ग्रेड टीचर्स बोलते हैं, उसमें एल वन में किया हमने।
हम्म। हम्म। हम्म।
एल वन का मतलब यह है कि जो सबसे छोटी क्लास को पढ़ाते हैं।
ओके।
और आगे ये कहते हैं कि युवाओं के लिए भी अलग-अलग जगह पर भर्तियां निकाली जाएंगी, उनको निराश नहीं होना है, चिंता नहीं करें। इस तरह से आज के पेपर में भी अपडेट्स आई थी, मैंने आपको Telegram चैनल पर पेपर कटिंग शेयर कर दी थी। पर इनको ये बात कौन समझाए कि आरक्षण आप पचास परसेंट महिला आरक्षण बढ़ा रहे हो और इसके चलते अलग-अलग जगह पर आरक्षण बढ़ करके पुरुषों के पास बीस पच्चीस परसेंट सीटें ही बच रही है। और एक बात कि लेवल वन के अलावा बी एस टी सी वालों के पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है, जाए तो जाए कहाँ। इस आरक्षण का विरोध करना हमारी प्राथमिकता इसलिए हो गया है क्योंकि बी एस टी सी वालों के पास लेवल वन के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। बी एड वालों चलो लेवल टू में दे लिया, सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड उधर निकल गए। बी एस टी सी वालों के पास लेवल वन के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए हम इस आरक्षण का विरोध कर रहे हैं। और ये आरक्षण जो पहले तीस परसेंट था वो सफिशियंट था, तीस परसेंट आरक्षण काफ़ी होता है, उसको ही रहने दिया जाए, पचास परसेंट ना किया जाए।
अच्छा, तो शिक्षकों की कमी भी काफ़ी है राजस्थान में, तो क्या आप सोचते हो कि जो
मेरे पास एग्जैक्ट लगभग तेईस प्रतिशत शिक्षक कम है।
कम है ना?
हम ये करने जा रहे हैं स्टाफिंग पैटर्न के साथ साथ कि हम इतने पद इस रेशो में हम सब जगह खाली रखेंगे, तब जाकर के हम समान रूप से अध्यापक दे पाएंगे।
अच्छा, हाँ, पर बहुत कठिन काम है ये इतना कर पाना, क्योंकि सिफारिशें इतनी हैं।
आ, हम कोशिश करेंगे उनको भी समझाने की, क्योंकि बच्चे उनके भी हैं, हमारे बच्चे हैं, आपके बच्चे हैं, सबके बच्चे पढ़ना चाहिए, अच्छा अच्छी पढ़ना चाहिए। गांव में गरीब माँ बाप बड़ी आशा के साथ पढ़ाते हैं।
हम्म, तो भर्ती कब तक लाएंगे आप?
भर्ती हम मैक्सिमम टीचर्स की करेंगे, बहुत जल्दी करेंगे।
अच्छा, और अभी आपने कहा कि भर्ती में महिला शिक्षकों के लिए पचास प्रतिशत आरक्षण कर दिया है, तो आपको लगता नहीं कि इससे भी थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है? मैं महिलाओं के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन महिलाओं की अपनी समस्याएं रहती हैं, घर के नज़दीक वो स्कूल चाहती हैं, फिर उनके मैटरनिटी लीव के इश्यूज़ हैं, बाकी चाइल्ड केयर लीव के इश्यूज़ हैं और बातें हैं, तो पचास प्रतिशत अनुपात से आप समझते हैं ठीक रहेगा ये?
देखो, पूरे शिक्षा विभाग में पचास परसेंट कर दिया ऐसा नहीं है।
हम्म।
तृतीय श्रेणी जो टीचर्स हैं, जिनको थर्ड ग्रेड टीचर्स बोलते हैं, उसमें एल वन में किया हमने।
हम्म। हम्म। हम्म।
एल वन का मतलब यह है कि जो सबसे छोटी क्लास को पढ़ाते हैं।
ओके।
अब ये इसलिए किया है।
कि जो बच्चा घर से सीधा स्कूल में आता है तो वो छोटा होता है, तो वहाँ जो पढ़ाने वाली अध्यापिका होती है, बच्चे को ऐसा एहसास हो, मातृत्व का एहसास हो कि हम दूर नहीं हैं, और इसलिए माँ का एहसास दिलाने के लिए हम छोटी क्लासों में और हम महिला अध्यापकों को लगाएंगे,
ये तो अच्छी बात है। हम्म। हम्म।
तो उनको अवसर भी दिए और बच्चों को कक्षा में भी माँ का एहसास कराया।
और साथियों, आरक्षण के विरोध में जो आंदोलन हो रहे हैं उसमें महिलाओं के विरोध में कोई भी बात नहीं हो रही है। हम सब चाहते हैं कि महिला सशक्तिकरण हो, महिलाओं को समाज में सम्मान मिले, हर जगह पर आधा आधा हो। पर जो आरक्षण इस तरह से पचास परसेंट बढ़ाया जा रहा है तो ये आधा नहीं बच रहा है, पुरुषों के पास बहुत कम बच रहा है। आप थोड़ा कैलकुलेशन करेंगे, अलग अलग रिजर्वेशन जो कैटेगरीज में जा रहा है, एक्स सर्विसमैन में जा रहा है, खेल कोटे में जा रहा है, सभी कोटों में अलग अलग जा करके फिर बीस पच्चीस परसेंट लगभग पुरुषों के पास बच रहा है, जो कि बहुत कम है। पुरुषों की संख्या ज़्यादा है। लेवल वन के अलावा बी वालों के पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है। तो ऐसे में जो आरक्षण है वो कम ही रहने दिया जाए। तीस परसेंट काफ़ी है, सफिशियंट है। तीस परसेंट तीस परसेंट रहते हुए भी आप पिछली भर्तियों में आपने देखा कि काफ़ी कम रही है पुरुषों की तुलना में महिलाओं की कट ऑफ। तो ऐसे में क्षण में किसी भी प्रकार का कोई भी बदलाव करना मुझे तो ठीक नहीं लगता। आप इस बारे में क्या विचार रखते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जल्द ही दोस्तों इस बारे में और जैसे अपडेट्स आती हैं आपके साथ में जरूर शेयर करेंगे। चैनल के साथ में जुड़े रहें। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ। Thank you for watching this video.